गुजरात में स्टेफवेल का इतिहास बहुत ही पूराना है 11 से 16 सदी में वागेला और चालू की वन्स के राजाओं ने गुजरात में काफी स्टेफवेल बनवाई थी माना जाता है गुजरात में आज भी 120 के करीब छोटी बड़ी स्टेफवेल मौजुद है जिन में से पार्टन की रान की वाव और एहमदाबाद की अडलज वाव बहुत ही ज्यादा फैमस है फिर भी कई स्टेफवेल ऐसी भी है जो बहुत सुन्दर होने के बावजुद उसको आज तक उतना एटेंशन नहीं मिला है और इतियास के पन्नों में कहीं गुमसी है किलोमेटर और एहमदाबाद से करीब 20 किलोमेटर की तूरी परस्तित है माना जाता है पंद्रावी सदी में राणी रूडाबा इवागेला ने इस टेफवेल का निर्मान करवाया था इस टेफवेल में टोटल 5 मजले हैं और करीब 100 स्टेफ है ये श्टेफवेल हिंदू और इसलामिक आर्किट्रेक्चर का बहतरी नमुना है देखने में ये श्टेफवेल अडालर स्टेफवेल की पिल्कुल रिप्लिका है आपकी जानकारी के लिए बता दू कि अडालर स्टेफवेल यहां से सिर्फ 4 किलिमेटर की दुरी पर ही इस्तित है दीवाली के त्योहारों के दर्म्यान इस टेफवेल को रोस्नी और दियों से सजाया जाता है तब इसकी खुबसूरती देखते ही बनती है यहां पर कोई एंट्री फिस नहीं है और आप सुबद 6 बजे से सामको 6 बजे तक कभी भी विजिट कर सकते यह जगह इतनी खुबसूरत होने के बावजूद भी यहां काफी कम टूरिस्ट आते है ज्यादा तर प्रिवेडिंग फोटोशूट के लिए लोग बहुत आते है अगर गाववालों की माने तो यह प्रिवेडिंग फोटोशूट वाले यहां काफी कच्रा फैलाते है और उसी वज़े से अभी यहां पर फोटोग्राफी वीडियोग्राफी बिल्कुल भी अलाव नहीं है फिर भी आप रिक्वेस्ट करके यहां पर फोटोग्राफी वीडियोग्राफी कर सकते हो पर एक चीज़ का हमेशा ख्याल रखिये कि कच्रा कहीं पे भी मट डाले आशा करता हूँ कि वीडियो पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक, कॉमेंट और सेर जरूर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब देख कीजेगा फिर मिलते हैं एक नई जगा नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई टेक केर